दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप itel Vision 1 Pro जिसका एग्जैक्ट मॉडल L6502 है उसका FRP lock, Google account lock कैसे बाईपास कर सकते हो, कैसे अनलॉक कर सकते हो बिना किसी computer के, बिना किसी laptop के, बिना किसी ईमेल आईडी के। यहाँ पे देखिए फ़ोन लॉक्ड है। नेक्स्ट पे स्टार्ट बटन पे क्लिक करके स्किप बटन पे क्लिक कर देता हूँ। फ़ोन आपका वाईफाई से कनेक्टेड रहना चाहिए इस दौरान। डोंट कॉपी पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा ऑप्शन आने के बाद पुराना लॉक मांग रहा है और यहाँ पे लिखा भी है use my Google account instead. इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे 10 सेकंड वेट करेंगे, उसके बाद आपसे ईमेल आईडी मांगेगा। आप अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड डालकर एंटर करके आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा स्किप का कोई भी बटन नहीं है यहाँ पे, और यहाँ पे ऊपर लॉक का आइकॉन बना हुआ देख पा रहे होंगे आप। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद एरर आ रहा है और इसमें जो लैंग्वेज सेलेक्ट करके बाईपास करने का प्रोसेस है वो काम नहीं कर रहा। ठीक है, तो कैसे करेंगे देखिए मैं आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ से हिंदी मैंने सेलेक्ट कर दिया, ठीक है, शुरू करने पे मैंने क्लिक कर दिया, अभी नहीं पे क्लिक कर दिया, थोड़ा सा वेट करेंगे एंड यहाँ पर देखिए इस वाले सभी वाईफाई पे क्लिक करेंगे नेटवर्क जोड़े पे चले जाएंगे। यहाँ पे देखिए एक आइकॉन है गोल सा, इस पर क्लिक करके देखेंगे कि ये ऑप्शन आ ही नहीं रहा है। ठीक है, भाषा सेटिंग का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो हम फिर से अपनी भाषा को इंग्लिश में कर देंगे। ठीक है, इंग्लिश में यहाँ पर देख लिए इंडिया सेलेक्ट कर दिया हूँ। अब इमरजेंसी कॉल का आइकॉन आइकॉन दिख रहा होगा आपको, ध्यान से देखिएगा, इमरजेंसी कॉल का आइकॉन आपको दिख रहा है, इस पर क्लिक कर दीजिए। ठीक है, इमरजेंसी पे इंफॉर्मेशन पे डबल टैप कर दीजिएगा, इस तरीके का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे देखिए ये पेंसिल का आइकॉन, इस पर क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए प्रोफाइल का आइकॉन, इस पर क्लिक कीजिएगा एंड फिर से प्रोफाइल वाले आइकॉन के जस्ट नीचे यहाँ पे देखिए ऐड नेटवर्क है। ठीक है, ऐड जस्ट वंस पे क्लिक कर दीजिएगा। ऐड कॉन्टैक्ट वाला, यहाँ पे कोई भी सिम नहीं है। ठीक है, कोई भी सिम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको step by step प्रोसीजर बताऊंगा। यहाँ पे देखिए प्रोफाइल का आइकॉन है, यहाँ पे देखिए फिर से मैं आपको दिखा दे रहा हूँ ताकि आप एग्जैक्ट क्लियर हो जाओ। ठीक है, टैप टू कर देंगे, पेंसिल वाले आइकॉन पे जाते हैं, यहाँ पर देखिए प्रोफाइल का आइकॉन है, इस पर क्लिक कर देंगे। अब प्रोफाइल पे फिर से क्लिक करेंगे तो इस तरीके का ऑप्शन है, चूज़ एन इमेज पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे लाइन पे जाएंगे। अब आपको यहाँ पे देखिए यहाँ पे ड्राइव पे कुछ देर तक टच एंड होल्ड करके रखना होगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए परमिशन पे जाएंगे और यहाँ पे देखिए ऊपर की तरफ एक सर्च का आइकॉन है, यहाँ पे आपको लिखना है S E double T I N G S settings. उसके बाद सर्च करने में थोड़ा सा वेट करेंगे और नीचे की तरफ जाएंगे, यहाँ पे सेटिंग लिखा हुआ है, सेटिंग पे हम क्लिक कर देंगे। ओपन बटन पे क्लिक करते ही आपकी फ़ोन की सेटिंग खुल जाती है। ठीक है, अब आपको यहाँ पे सिक्योरिटी का एक ऑप्शन दिख रहा होगा। ठीक है, सिक्योरिटी का ऑप्शन दिख गया है। अब यहाँ पे एकदम नीचे ध्यान से देखें स्क्रीन पिनिंग का, स्क्रीन पिन पे क्लिक कर देंगे, इसको भी ऑन कर देंगे। ठीक है, यहाँ से कोई एक लॉक, ठीक है, कोई एक लॉक आप ध्यान दिए होंगे, मैं आपको स्क्रीनशॉट भी दिखा दूंगा। यहाँ पे pattern lock, जैसा कि उसमें पुराना लॉक मांग रहा था, तो यहाँ पे एक मैं पैटर्न सेलेक्ट करूँगा, एक नॉर्मल सा एन बना लूँगा। इसका हम देखेंगे आगे। इसको आप अपनी सिक्योरिटी क्वेश्चन के हिसाब से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं वन टू डाल दूंगा कुछ भी रैंडमली, ठीक है, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। ये सिक्योरिटी क्वेश्चन तब हो डाला जाता है जब हम लॉक करते हैं अपने फ़ोन को, तो इसको डाल देने से विदाउट डाटा लॉस के आपका फ़ोन खुल जाता है, ठीक है। मान लीजिए आप लॉक भूल गए तो सिक्योरिटी क्वेश्चन डाल के कर सकते हैं। पावर बटन को दबाकर दिखा देता हूँ कि फ़ोन लॉक्ड है, फ़ोन में लॉक लग चुका है दोस्तों, ठीक है। थोड़ा सा टच इसका थोड़ा सा प्रॉब्लम करता है, बट पूरी तरीके से वर्किंग है इस टाइम, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर देख पाएंगे अप्रॉक्सीमेटली काफ़ी सारे प्रोसीजर को ये क्लियर कर चुका है फ़ोन और लॉक लग जा रहा है। सिंपली बैक बैक करते हुए आपको चले आना है मेन इस हेलो वाले स्क्रीन पे, स्टार्ट बटन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। स्किप का ऑप्शन स्किप पे क्लिक कर देना है एंड जस्ट थोड़ा सा वेट करना है। डोंट कॉपी पे आपको फिर से क्लिक कर देना होगा, ध्यान रखिएगा। इस बार डोंट कॉपी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, जो पहले लॉक था वो कौन सा था इसमें, तो वही लॉक आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। दैट्स इट, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है दोस्तों। यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, थोड़ा सा वेट करवाएगा ये फ़ोन क्योंकि ये पूरा प्रोसेस, ये स्किप का ऑप्शन आ चुका है। स्किप बटन में हम क्लिक कर देंगे एंड जस्ट थोड़ा सा वेट करेंगे। अब यहाँ पे गूगल सर्विसेज के लिए बोला है तो मोर मोर पे क्लिक करके दो बार मोर पे क्लिक करेंगे और ये प्रोसीजर आगे बढ़ जाएगा, ठीक है। तो हम आगे कैसे करना, देखिए more more and accept, accept button पे जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे फिर से एक बार पूछ रहा है कि लॉक अपना डाल दीजिए, तो लॉक हमने डाल दिया। यहाँ पे स्किप का एक ऑप्शन, स्किप पे क्लिक कर देंगे, बोला फेस लॉक, फिर से एक बार लॉक मांग रहा है, फिर से स्किप पे क्लिक कर देंगे एंड जस्ट यहाँ पे इसको अनचेक कर देना, ओके बटन पे क्लिक कर देना है। गेटिंग योर फ़ोन रेडी, आपका फ़ोन रेडी किया जा रहा है, तो थोड़ा सा वेट करें, पेशेंस रखें, जल्दीबाजी ना करें, ठीक है। यहाँ पे देखिए एग्री का बटन है, एग्री बटन पे जैसे ही आप क्लिक करते हो दोस्तों, इस तरीके का ऑप्शन आ जाता है। आपसे कंट्री पूछता है कि आप किस कंट्री से बिलोंग करते हो, तो मैं इंडिया से हूँ ऑलरेडी, मैं इंडिया ही सेलेक्ट करूँगा। आप अपनी कंट्री के अकॉर्डिंग कंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे, फाइनली आपका फ़ोन पूरी तरीके से खुल चुका है बिना किसी प्रॉब्लम के, ठीक है। पूरा वर्किंग है। अब सेटिंग में लेकर आपको चलूँगा और आपको इसका एग्जैक्ट, जो इसका एग्जैक्ट मॉडल है आपको उसको दिखाऊंगा, जो भी इन्फॉर्मेशन है आपको सब कुछ डिटेल में समझाऊंगा कि प्रोसीजर किस तरीके से, ये कौन सा मॉडल है। सिंपली यहाँ पे देखिए क्लोज कर दिया मैंने। अब एक बार मैं रिकमेंड करूँगा कि इस फ़ोन को एक बार फॉर्मेट कर लें, ठीक है, फैक्ट्री रीसेट कर लें, अब दोबारा लॉक लगेगा नहीं दोस्तों, ठीक है। फाइनली सेटिंग में आपको चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल करना है इस तरीके से सिस्टम पे, और यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा अबाउट फ़ोन। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आपको मॉडल देखिए मिल जाता है itel Vision 1 Pro, और यहाँ पे एग्जैक्ट नीचे मॉडल है आईटेल L6502, ठीक है। रैम जो भी है डिटेल मिल जा रही है, Android वर्जन 10 है, देख लीजिए।
तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगा तभी लाइक करना, वरना मत करना, कोई दिक्कत नहीं। Thanks thanks for watching this video.